आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम Yulia Navalnaya के बारे में बात करेंगे। कौन है Yulia Navalnaya? ये है Yulia Navalnaya जो कि इस समय रशिया की बैंड बजाने के लिए तैयार है, बट रशिया इनकी ना बैंड बजा दे। अभी एक्चुअली बत्तीस साल की लड़की को रशिया व्लादिमीर पुतिन डेट कर रहे हैं, तो डेट पे डेट चल रही है और इधर एक डेट जो है इनके लिए भी निर्धारित हो जाएगी, अभी खत्म। हमको ये समझ लेना चाहिए कि व्लादिमीर पुतिन को कोई हरा नहीं सकता है, वो अजर अमर है। हाँ, मुझे लग रहा है कि शायद कोई भविष्यवाणी होगी और यही बोला जाएगा कि भैया ये बंदा जो है वो यहाँ का है ही नहीं है, ठीक है, तो छोड़ दो इस आदमी को। आप मतलब वो आदमी अभेद्य है। मैं ये मानता हूं कि वो इतना इनसिक्योर होगा कि रात में उसको नींद नहीं आ, नहीं आती होगी। लेकिन 2006 में जो उनके डेप्यूटी पीएम थे वो पुतिन के खिलाफ खड़े हुए, गोली मार दी गई। एक बहुत बड़े और प्रतिद्वंदी समझ लीजिए कि व्लादिमीर पुतिन ऐसा उन्होंने माहौल चलाया था, लेकिन दोस्तों पता है क्या हुआ, उन्होंने किताब लिखी थी, ठीक है ना, मैं लेवितनिन, लेवितनिन उन्होंने किताब लिखी थी कि किस तरीके से रशिया ने बम फटवाए, अपने लोगों को मरवाए ताकि चेचन्या को इन्वेड कर सके। गर्लफ्रेंड के साथ घूम रहे थे, पॉइंट ब्लैंक पे गोली मारी थी, ठीक है ना। प्रिगोजिन, प्रिगोजिन सेना लेके पहुंच गए कि व्लादिमीर पुतिन की ऐसी की, ये तो अभी पिछले साल की बात है, सेना लेके पहुंच गए, ठीक है। आए व्लादिमीर पुतिन ने बोला कि ओ हेलो, हाथ हाथ मिलाया बढ़िया तरीके से, और उसके बाद एक महीने बाद उनका भी खेल खत्म। एलेक्सी नवाल्नी जो सबसे बड़े प्रतिद्वंदी थे, 2020 में नोवोचॉक दिया गया। देखिए व्लादिमीर पुतिन की जो सेना है वो कौन है, वो जासूस है। जासूस इतने खतरनाक है कि अगर सिद्धांत अग्निहोत्री मान लीजिए व्लादिमीर पुतिन के बारे में बोल रहे हैं और अगर व्लादिमीर पुतिन सुन लिए तो अच्छा है, मैं रशियन नहीं बोलता, लेकिन अगर कहीं व्लादिमीर पुतिन ने सुन लिया तो हो सकता है मैं किसी दिन छत पे टहल रहा हूं, मुझे धक्का दे दिया जाए, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग can possible. मैं देख भी रहा था कि एक बार व्लादिमीर पुतिन ने मेरा कमेंट किया है और ऊपर से किम जोंग उन ने रिप्लाई किया। मैंने कहा वाह क्या बात है, इंटरनेशनल चैनल हो गया मेरा, Hindi भी समझते हैं ये लोग। तो वही है कि व्लादिमीर पुतिन को भाई बहुत मुश्किल है मारना, जो उनके खिलाफ आवाज उठाता है वो खत्म। अगले महीने जो है वो चुनाव होने वाला और व्लादिमीर पुतिन जीतेंगे। अब ये स्ट्रैटेजी अच्छी है। देखिए एलेक्सी नवाल्नी की स्ट्रैटेजी गलत हो गई। वो रशिया में रहकर, आप शेर की मांद में रहकर शेर को ललकारोगे तो खा जाएगा शेर आपको, आपको बाहर से उसका शिकार करना पड़ेगा। एलेक्सी नवाल्नी जो है वो देश में ही आ गए भाई, रशिया में रहे, उसके बाद नोवोचॉक दिया कि जर्मनी में इलाज करा के वहीं पे उनको कैंपेन चलानी चाहिए थी, वो आ गए रशिया, तुरंत जेल में डाल दिया उठा के। और अभी दो दिन पहले एलेक्सी नवाल्नी को जहर दिया, मार दिया, पता नहीं क्या किया, लेकिन मर गए हैं एलेक्सी नवाल्नी। अब उनकी जो वाइफ है Yulia Navalnaya, वो कारोबार संभालेंगे, लेकिन उससे पहले आपको अपना कारोबार संभालना होगा।
क्योंकि अगर आपको अपने इमोशंस पे काबू रखना है, अगर आपको, आप चाहते हैं कि आपकी आवाज सुनी जाए, कई बार ऐसा होता है कि हमारी आवाज जो है वो कोई सुनता नहीं, हम बोलते रह जाते हैं, हम पेरेंट्स को नहीं मना पाते हैं, हम किसी को नहीं मना पाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप दूसरों को मैनिपुलेट कर सके पॉजिटिव तरीके से, अगर आप चाहते हैं कि आप ना कहना सीखें, क्योंकि ना नहीं कहने से हमारी लंका लग जाती है, तो तीन सौ रुपए का कोर्स है ये। साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूरिका दास आपको बताएंगी किस तरीके से आप ये सारी चीजें कर सकते हैं। हमारे ऐप को डाउनलोड करें क्योंकि अब बस तीन दिन बचे हैं, राइट। तो कौन है Yulia Navalnaya? पहले तो हम Yulia Navalnaya को देखते हैं। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने पुतिन को जम के लताड़ा है, ठीक है ना। बोला है कि भैया देखो जो पुतिन है वो है क्या, उन्होंने मेरे पति को मारा, कोई बात नहीं, मैं फ्री रशिया में रहना चाहती हूं, मैं चाहती हूं कि रशिया दोबारा से बने। नौ मिनट का वीडियो डाला है, सैंतालीस साल की है ये, और मैं एलेक्सी नवाल्नी के लिए आखिरी दम तक काम करती रहूंगी। मैं चाहती हूं कि आप मुझे ज्वाइन करें, मैं चाहती हूं कि आप मेरे गुस्से को समझें, आप मेरी नफरत को समझें। नफरत किसके खिलाफ? वो जिसने हमारा भविष्य चुरा लिया है। ये कायर हैं, ये वो लोग हैं जो कुछ भी करने को अपनी मां तक को बेच देंगे ये अपने फायदे के लिए। ये ऐसे लोग हैं, ये वो लोग हैं जो सच्चाई को जहर देके मार देंगे। एलेक्सी नवाल्नी की यहां पे बात थी, ठीक है। तो मैं चाहती हूं कि हम सब एक साथ मिलके इसको उखाड़ फेंके, व्लादिमीर पुतिन की बात करें, और मैं तो कमिटेड हूं, मैं एलेक्सी नवाल्नी के लिए काम करती रहूंगी, ठीक है ना। अब देखिए कौन है Yulia Navalnaya, सैंतालीस साल की है, ये इकोनॉमिस्ट है। 1998 में इन्होंने एलेक्सी नवाल्नी के साथ शादी की थी, दो बच्चे हैं। एलेक्सी नवाल्नी मतलब जैसे अभी यूरोपियन यूनियन की मीटिंग हुई तो you, Yulia Navalnaya जो है वो हमको देखने को मिली। मतलब इनको जो है वो कई जगह स्पॉट किया गया है और इंटरनेशनल पोडियम पे, क्योंकि अमेरिका जो है वो वेस्ट जो है वो रशिया के खिलाफ है, तो लगातार वो काम करती रहती है व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ। एक ट्रेंड इकोनॉमिस्ट है, ठीक है ना। साथ ही साथ जो पॉलिटिकल एक्टिविज्म है, एलेक्सी नवाल्नी एक ऐसे पति का साथ देना जिसकी, जिसके नसीब में मौत लिखी हो, जिसकी स्क्रिप्ट लिख दी गई हो कि भाई तुम मरोगे। और एलेक्सी नवाल्नी बहुत जिद्दी थे। मैंने क्या बताया कि बाहर रहते तो ठीक रहता, लेकिन वो गए रशिया में तो रशिया प्रॉब्लम कर दी, वहां पे रशिया मार दिया। ऐसे इंसान के साथ लगातार कदम से कदम लगा के चलना, यही है सच्चा फेमिनिज्म, आप समझ रहे हो। तो ये आप देख सकते हैं कि हर तरीके से सपोर्ट किया यहाँ पे एलेक्सी नवाल्नी को, चाहे जो भी हो, लेकिन ये बहुत दुखद है कि एलेक्सी नवाल्नी को मार दिया गया है। और इधर व्लादिमीर पुतिन मस्त बत्तीस साल के औरत के साथ डेट कर रहे हैं और पता नहीं कितनी औरतों के साथ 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 डेट कर रहे होंगे, तो उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ना ही रशियन लोगों को फर्क पड़ता है। आपको एक बात समझनी होगी, आपको मौका देख के वार करना पड़ेगा। भाई व्लादिमीर पुतिन को लोग पसंद करते हैं वहां पे, ठीक है ना। और रशिया में राष्ट्रवाद बहुत ज्यादा है, रशिया का इतिहास ही ऐसा है। रशिया में ऑटोक्रेसी हमेशा से रही है और रहेगी, ये बदलने वाला नहीं है। वो वन मैन लीडरशिप वहां पे हमेशा रहेगा। डेमोक्रेसी रशिया में आना बहुत ज्यादा मुश्किल है क्योंकि लोग वैसे नहीं है, लोग वहां के बहुत हार्ड वर्किंग है, काम से काम से मतलब रखते हैं। रशिया की डेमोग्राफी ऐसी है। अब या तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल है रशिया में, लेकिन रशिया वैसे ही चला है जैसे वो था, ना ही बहुत ज्यादा ऊपर गया, ना ही बहुत ज्यादा नीचे गया है, ना ही अमेरिका की तरह बहुत ज्यादा ताकतवर हो गया, ना ही इंडिया की तरह बहुत ज्यादा डेवलप्ड होने की कगार पे है, क्योंकि रशिया की ज्योग्राफी ही ऐसी है। आप समझ रहे, रशिया के पास समुद्र नहीं है, वो ठंडा एरिया है। और Vladimir Putin, Russians they are very very hard working, very very. भाई 1985 चेरनोबिल डिजास्टर, जब रशिया ने बोला जो कोयले, क्योंकि वो मटेरियल हटाना था, वो जो मटेरियल था रेडियो एक्टिव था, उसको वहां से हटाना था, मौत निश्चित थी। तो जो कोयले की खदानों में काम करता उनके पास पहुंचे कि आपको रशिया के लिए, लोगों के लिए काम करना, वरना हम सब मर जाएंगे। उन्होंने वो काम किया। रशिया ऐसे ही वहां पे इतना जबरदस्त नेशनलिज्म है ना कि वो देश के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देंगे, ऐसा है। और भाई वहां पे व्लादिमीर पुतिन को भगवान माना जाता है, क्योंकि पुतिन ने भाई डेवलपमेंट दिया है। करप्ट है पुतिन, लेकिन लोगों को उन्होंने अमीर किया है, लोगों को अच्छा डेवलपमेंट, बहुत डेवलप्ड है भाई रशिया, बहुत ज्यादा, ठीक है। अब ऐसा भी नहीं है कि एकदम नॉर्थ कोरिया की तरह रशिया बढ़िया है, आप जा सकते हैं, घूम सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। बॉलीवुड मूवीज को बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है रशिया में। राज कपूर ने रशिया को एक तरीके से, मतलब वहां पे जब उनकी पहली सोवियत में मूवी लगी तो आज भी रशियंस मेरा जूता है जापानी गाते हुए आपको दिख जाएंगे, तो ठीक है वहां पे। तो ऐसे में आप रातों रात रेवोल्यूशन, देखिए अभी सबसे बढ़िया मौका था यूक्रेन रशिया, अब अगर अभी नहीं तो कभी नहीं। अब इसीलिए मैं कह रहा हूं कि भाई अब बहुत मुश्किल है। अब सबसे अच्छा मौका था क्योंकि व्लादिमीर पुतिन कमजोर होते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन अभी क्या हो गया है, आदविका को कैप्चर कर लिया, यूक्रेन हार रहा है, बुरी तरीके से हार रहा है, और रशिया वापस। तो अभी इससे पहले क्या हुआ था, रशिया बैकफुट पे था, लोग मारे जा रहे थे, ऐसा लग रहा था क्रांति होगी, प्रिगोजिन आ गए, लेकिन उसके बावजूद क्या उखाड़ पाए व्लादिमीर पुतिन का, कुछ नहीं उखाड़ पाए, तो आगे भी कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे। लेकिन हां, यह बहुत सही है कि जो Yulia Navalnaya है, अब देखिए उन्होंने जानबूझ के अपनी लोकेशन डिस्क्लोज नहीं की। अगर पता पता चल जाए कहां पे है Yulia Navalnaya, मुझे पूरा यकीन है कि जासूस केजीबी बीआरयू के जासूस इनको ढूंढ रहे होंगे और मतलब कोशिश है कि मार दें इनको, लेकिन इनकी लोकेशन डिस्क्लोज नहीं है कहां पे है ये। ये बस इवेंट्स में जाती है और वापस आ जाती है, जो कि बहुत सही भी है सेफ्टी के लिए, ठीक है ना। नई ऑपोजिशन लीडर के रूप में उभरी है Yulia Navalnaya. और सबसे बड़ी बात यह है कि ये आ, रशिया में रहकर लड़ाई नहीं कर रही है। रशिया में बाहर रहकर लड़ाई करेंगे तो आप जीत सकते हैं, लेकिन वही है ना कि ऐसी रणभूमि में जाना जहां पे आपका साथ ना हो, वो एक सुसाइड मिशन है, जो कि अलेक्सी नवाल्नी ने कहीं हद तक किया।
तो ये चीज है। अब क्या है फ्यूचर, क्या होगा यहां पे? देखिए रशियन सरकार जो है उन्होंने नवाल्नी को और उनके फॉलोअर्स को एक्सट्रीमिस्ट बोला है। बोला है कि अमेरिका जो है वो सीआईए इनकी मदद कर रहा है, रशिया में डीस्टेबलाइजेशन ये लाना चाहते हैं और एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन इनकी हमको देखने को मिलती है। तो यहां पे जो नवाल्नी है, जो इनकी बीवी है, उनको ये बखूबी पता है कि व्लादिमीर पुतिन जो है वो मतलब नेक्स्ट टारगेट जो है वो यही है, आप समझ रहे हो। तो इसीलिए पब्लिक अपीयरेंसेस बहुत देख दाख के करती हैं कि कहीं मेरी लोकेशन का पता ना चल जाए। हालांकि जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने नवाल्नी को, Yulia Navalnaya को थोड़ा क्रिटिसाइज भी किया है। वो इसलिए क्रिटिसाइज किया है क्योंकि ये काफी ज्यादा जॉयफुल, काफी ज्यादा खुश लगती है, बोलती है कि सीरियस मैटर है, हर जगह इतना भी ज्यादा उछलना नहीं चाहिए, ये एक्सपर्ट्स ने बोला है। और ऐसा बोले भी बोला है कि बहुत ज्यादा प्रो अमेरिकन है ये, ठीक है ना। तो ऐसा भी नहीं कि मतलब अगर आप अमेरिका का एजेंडा यहां पे चलाओगी तो शायद आपको इतनी ज्यादा सक्सेस ना मिले, बट फिर भी दोस्तों जो नेक्स्ट टारगेट है वो Yulia Navalnaya है और यहां पे Yulia Navalnaya व्लादिमीर पुतिन के सामने जमकर खड़ी है। देखेंगे खेल इंटरेस्टिंग होगा, बट मुझे नहीं लगता इससे कुछ होगा या ऐसा कुछ टक्कर दे पाएंगी, बट कोई ना कोई होना चाहिए ऑपोजिशन पे ताकि अगले को भी डर बना रहे। ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.